Hello, very good evening students. आज हम करंट अफेयर कवर करेंगे 10 टू 16 अक्टूबर का। लेकिन जैसे मैं अभी करंट अफेयर जब बना रहा था लास्ट वीक का, तो न्यूज़ इतनी सारी हैं कि अगर उसको मैं एक वीडियो में कवर करता हूँ, 45 के आसपास न्यूज़ हैं और ऑब्वियसली उसको एक्सप्लेन भी करना है, आपने जो है वो क्वेश्चंस भी आपसे मैं पूछूंगा सो that कि आपका जो इंटरेस्ट बना रहे। तो मैं इसको दो पार्ट में बनाऊंगा। 20 न्यूज़ जो है वो मैं आज बनाऊंगा, आज आप वीडियो को देखोगे, और 20 न्यूज़ जो है वो मैं थर्सडे को आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप जो है अपना कॉपी और पेन निकाल लीजिए, क्योंकि कुछ बातें मैं आपको लिखवाऊंगा जो आपने जो है वो अपनी कॉपी में नोट करनी है, और कुछ चीज़ें जो है वो आपने कमेंट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा वो आपने बताने हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले my dear students, जो फर्स्ट न्यूज़ है लास्ट वीक की, multi dimensional poverty index MPI released by UNDP and OPHI। अब देखिए, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इन्होंने और Oxford poverty and human development initiative, इन्होंने एक मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स निकाला। जैसे एक पॉवर्टी इंडेक्स है ना, तो ये, ये बता रहे हैं कि किस कंट्री में कितने पोर हैं, सबसे ज़्यादा कहाँ पे हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स क्या है। देखो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी क्या है, एक तो होती है ना इनकम से जो पॉवर्टी होती है, एक वो होती है। आप लिख लो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी क्या होती है, जिसमें अगर आपको ये लगे कि जैसे इनको ये लग रहा है कि अगर पुअर हेल्थ है, ठीक है, जो ड्रिंकिंग वाटर पुअर मिल रहा है, एजुकेशन जो है वो सफिशिएंट नहीं मिल रही है, वर्क कल्चर जो है वो पुअर मिल रहा है, तो इसको सबको वो जो यूएनडीपी जो है वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में मानता है। एक तो देखो ना, हो गया ना इनकम वाली पॉवर्टी होगी, एक मल्टी डायमेंशनल में poor health, poor electricity proper नहीं मिल रही है आपको, जो है आपका वर्क कल्चर नहीं मिल रहा है, स्कूलिंग आपको जो है पूरी नहीं मिल रही है, तो वो इसको जो है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में मान रहा है। और मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में वो ये कह रहा है 5 आउट ऑफ 6, 6 में से 5 लोग इंडिया में जो है, इन इंडिया जो है वो are from lower tribe and caste, जो एसटी में या लोअर कास्ट में से अगर इंडिया में टोटल मान लो 6 लोग हैं पुअर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में, तो 6 में से 5 इन दो एरियाज में से आ रहे हैं। और ये साथ में ये भी कहा है कि India has maximum number of poor people, 381 million जो है वो ये कह रहा है कि इंडिया में जो है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में आ रहे हैं। और नॉट ओनली पॉवर्टी, पॉवर्टी का जो डाटा है वो तो आपको जो है हमारे सेंसस से मिल जाता है, लेकिन इसमें ये, ये जो यूएनडीपी ने जो डाटा दिया है वो ये दिया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी का 381 मिलियन जो लोग हैं वो इंडिया में, यूएनडीपी एंड ओपीएचआई कह रहा है कि इंडिया में 381 मिलियन जो पीपल हैं वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, आपने जो है फटाफट कमेंट करके बताना है कि UNDP, United Nation Development Programme, ये डेवलपिंग कंट्री की हेल्प कर रहा है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? चलो फटाफट बताओ, कमेंट में लिखो और बताओ।
सो, बिल्कुल सही आंसर दिया कुछ स्टूडेंट्स ने। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है न्यूयॉर्क में, यूएसए में। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। न्यूज़ नंबर टू है fourth bi monthly monetary policy of RBI. अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फोर्थ बाई मंथली जो है मॉनेटरी पॉलिसी दी है। अब ये मॉनेटरी पॉलिसी में बहुत सारे जो है मनी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे आपने सुना होगा बैंक रेट होता है, रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, ये सब चीज़ें क्या होती हैं मैं आपके लिए एक स्पेशल जो है वो जो एक video बनाऊंगा नेक्स्ट दो चार दिन के अंदर एक video बना दूंगा जिसमें आपके अच्छे से जो है कंसेप्ट जो मैं क्लियर कर दूंगा। यहाँ हम कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं कि जो आरबीआई का जो फाइनेंशियल ईयर है वो है अप्रैल से लेके मार्च तक, अप्रैल 2021 से लेके अब मार्च 2022 हर साल ऐसे ही चलता है। तो अभी जो रेट्स हैं वो आरबीआई ने रिसेंटली एट्थ कंसेक्टिव टाइम जो है पॉलिसी रेट्स में जो रेपो रेट है या जो दूसरे रेट्स हैं उसमें चेंजेस नहीं किए हैं। और उन्होंने ये कहा है कि फाइनेंशियल ईयर 22 में जो जीडीपी है, जीडीपी की फुल फॉर्म क्या होती है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीडीपी जो है वो कितनी रहेगी, 9.5% रहेगी। और ये देखो, ये अगर आप बैंक का पेपर दे रहे हो, अभी आज, आज जैसे आपने देखा आईबीपीएस पीओ का निकल गया, अभी एसबीआई पीओ का भी आने वाला है, तो इसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। इन्फ्लेशन जो है, जब मेंस का पेपर होगा, इन्फ्लेशन जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की जो इन्फ्लेशन है वो उन्होंने कहा है 5.3% रहेगी, ठीक है। और उसके अलावा आरबीआई ने ये कहा है कि ट्रांजैक्शन लिमिट जो है आईएमपीएस, आपने सुना होगा इमीडिएट पेमेंट सर्विस आईएमपीएस, जब आप अपनी मोबाइल की, बैंक की मोबाइल की ऐप खोलते हो ना, तो फंड ट्रांसफर जब करने होते हैं तो यहाँ आता है कि, अ, विद इन बैंक या अदर बैंक आईएमपीएस लिखा होगा। आप अभी भी अपने मोबाइल पे जो अपनी बैंक की ऐप खोल के दे सकते हो। अगर आपने फंड दूसरे बैंक में ट्रांसफर करने हैं, अपने बैंक से किसी और के खाते में करना है लेकिन दूसरे बैंक में करने हैं, तो अदर बैंक नीचे आईएमपीएस लिखा होता है। तो इसकी भी कई बार फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, इमीडिएट पेमेंट सर्विस। इसकी जो लिमिट है पहले ये थी 2 लाख, अब इसको इंक्रीज करके कितना कर दिया, 5 लाख। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अभी नेक्स्ट कोई भी बैंक का पेपर आएगा उसमें जो 100% चांसेस हैं कि ये क्वेश्चन आ जाए। उसके बाद जो आईएमपीएस है वो है एक पोर्टल है national payment corporation of India NPCI, इसकी एक सर्विस है। It is a important payment system providing 24/7 instant domestic fund transfer. Domestic fund transfer करने के लिए, इंटरनेशनल फंड ट्रांसफर करने के लिए आईएमपीएस सर्विस नहीं होती। तो आपसे मैं दो क्वेश्चन पूछने वाला हूं। क्वेश्चन नंबर 1, आप फटाफट जो है कमेंट करके बताएंगे कि आरबीआई जो है वो एस्टैब्लिश्ड कब हुआ, मतलब उसकी आपने डेट बतानी है। मैं चलो आपको हिंट दे रहा हूं 1 अप्रैल, लेकिन आपने ईयर बताना है मुझे, और साथ में आपने मुझे ये बताना है कि जो एनपीसीआई है, national payments corporation of India, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है। तो फटाफट जो है इन दोनों क्वेश्चंस के जो है रिप्लाई करो विद इन 10 सेकेंड।
सो वेरी गुड स्टूडेंट्स, जो आरबीआई एस्टैब्लिश्ड हुआ वो हुआ 1 अप्रैल 1935 को, और जो एनपीसीआई का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप। अभी रिसेंटली जो है वो एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप हुई, कहां पर हुई? दोहा में, कतर में। तो first time in the history Indian table tennis contingent has won 3 bronze medal. India ने फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में 3 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो मेडल विनिंग टीम्स हैं इंडियन, ये देखो सारनाथ कमल, साथियन गणेशकरन एंड हरमीत देसाई। बेसिकली जब एग्जाम्स होते हैं ना, एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, मान लो आप, आपको जैसे क्रिकेट के प्लेयर्स का फेमस फेमस पता होता है, लेकिन एग्जाम में जैसे उन्होंने ये पूछ लिया आपसे कि सारनाथ कमल जो है वो कौन सी गेम से रिलेटेड है, एक तो स्पोर्ट्स में ये क्वेश्चन आता है रिसेंटली, या ये पूछ लेते हैं कि terms related to table tennis, जैसे ट्विडल और twirl, side spin, backhand, racket और पैडल एंड चोप। अब ये सारी जो है वो किससे रिलेटेड टर्म्स हैं? टेबल टेनिस से हैं। ये आपने जो है वो याद करनी है। और आपके लिए मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, देखिए ये टेबल टेनिस चैंपियनशिप जो ऑर्गेनाइज की थी international table tennis federation IITF, आपने मुझे दो क्वेश्चन बताने हैं। आपने एक तो बताना है कि आईआईटीएफ का जो हेडक्वार्टर कहाँ पे है, और एक आपके लिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अभी 2022 में एक वर्ल्ड कप हो-, होने वाला है कतर में, वो किस स्पोर्ट्स का जो है वर्ल्ड कप होने वाला है? फटाफट जो है वो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर बताओ। सो वेरी गुड स्टूडेंट्स, जो इसका जो हेडक्वार्टर है आईआईटीएफ का वो है ल्यूजेन में। स्पेलिंग लिखनी है आप लिख लो, L U double L U L A U double S A N E. Lausanne कहां पर है? स्विट्जरलैंड में है। और दोहा में क्या होने वाला है, कतर में क्या होने वाला है? फीफा वर्ल्ड कप 2022 होने वाला है दोहा कतर में। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, बुक है एक द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट। अब देखो एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो ये क्वेश्चन आता है कि ये जो बुक है कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट जो है ये इसका ऑथर कौन है? तो इसके जो ऑथर हैं वो है रजनीश कुमार। अब ये कौन है? ये फॉर्मर चेयरमैन है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, ठीक है। अब देखो सबसे मोटिवेशन वाली बात देखो, चेयरमैन बन गए, ज्वाइन किया क्या था? SBI as a probationary officer 1980 में ज्वाइन किया। जब आप, अ, पीओ लगते हैं तो आप स्केल 1 लगते हैं, फिर स्केल 2, फिर स्केल 3, फिर स्केल 4 चीफ मैनेजर, फिर एजीएम, डीजीएम, जीएम। मींस कि एक person state bank of India में पीओ लग के चेयरमैन की पोस्ट तक पहुंच रहा है, मींस आप भी जो है वो चेयरमैन की पोस्ट तक जा सकते हैं। तो आपके लिए क्वेश्चन ये है कि प्रेजेंट जो है वो चेयरमैन जो है वो कौन है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का? और दूसरा क्वेश्चन ये है आपके लिए कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब एस्टैब्लिश हुआ। ये दोनों क्वेश्चंस के जो आंसर हैं फटाफट जो है वो कमेंट करके बताओ।
यस, राइट आंसर है दिनेश कुमार खरा। एंड जो State Bank of India establish हुआ वो हुआ 1955 में, इससे पहले इसका नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं, news number 5। World post day जो है नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को मनाया जाता है और इंडियन पोस्ट डे जो है वो टेंथ ऑफ अक्टूबर को होता है। ध्यान रखना जो इंडियन पोस्ट डे है वो है टेंथ ऑफ अक्टूबर। तो ना इसमें याद क्या करना होता है, एक तो थीम याद करनी होती है, इनोवेट टू रिकवर, ये इसकी थीम है। और ये मनाया क्यों जाता है? To commemorate the anniversary of establishment of Universal Postal Union UPU 1874 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बर्न में। बर्न में, बर्न कहां पर है? स्विट्जरलैंड में। बर्न कहां पर है? स्विट्जरलैंड में। आपको एक इंटरेस्टिंग बात मैं बता रहा हूं कि जो इंडिया का जो पहला पोस्ट ऑफिस है वो सेटअप हुआ था 1774 में, वो हुआ था कोलकाता में। कहां पर हुआ था? कोलकाता में। नोट कर लो, इंडिया का जो पहला पोस्ट ऑफिस है वो पर हुआ था 1774 में कोलकाता में। ठीक है, अब कभी आपकी मम्मी या आपके पापा जो है आपको पोस्ट ऑफिस भेजते होंगे, आप बेटा जाके ये जो है वो लेटर डाल के आओ, तो आपने देखा होगा नीचे एड्रेस में, या आप भी जैसे कई बार जो है कोई लेटर डालते होंगे, नीचे एड्रेस में पिन नंबर लिखा होता है, 6 डिजिट का पिन नंबर होता है। तो आपने मुझे ये कमेंट करके बताना है कि जो पिन है इसकी फुल फॉर्म क्या है। आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि जो पिन है उसकी फुल फॉर्म क्या है, फटाफट बताओ। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, postal index number, postal index number जैसे यहां का है चंडीगढ़ का सेक्टर 15 का है, 160015 है मान लो, तो ये 6 डिजिट का हो गया पोस्टल इंडेक्स नंबर। और पहला पोस्ट ऑफिस जो सेटअप हुआ इंडिया में कोलकाता में 1774 में, और यूपीए यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो है बर्न में, स्विट्जरलैंड में। और वर्ल्ड पोस्ट डे 9 अक्टूबर को होता है और इंडियन पोस्ट डे जो है वो 10 अक्टूबर को है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज है PM launched Indian Space Association. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिसेंटली एक पेपर में आ भी गया है। प्र-, प्राइम प्रधानमंत्री मोदी जी ने वर्चुअली लॉन्च किया है Indian Space ISP, Indian Space Association. ये एक प्राइवेट इंडस्ट्री बॉडी है to help boost space technology in India. अब ये participate and work with the Indian Space Research Organisation, ISRO के साथ जो है वो पार्टिसिपेट करेगा, वर्क करेगा। किसके लिए? To boost the space technology in India. अब आपको पता है जो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, लिखो कॉपी में, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? बेंगलुरु में।
इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? बेंगलुरु में। और ये सेटअप हुआ था 1969 में। कब सेटअप हुआ? 1969 में। और इसके जो हेड हैं वो हैं के सिवान। आपने देखा होगा जब हमने पीछे जो है वो एक हमारा मिशन जो है इसरो का फेल हो गया था, तो के सिवान जो है काफ़ी रो भी रहे थे। तो के सिवान जो है इनके हेड हैं, इसरो के चेयरमैन हैं और बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। 1969 में सेटअप हुआ। और एक इंटरेस्टिंग बात, इसरो ने जो, इंडिया ने जो अपनी पहली सैटेलाइट छोड़ी, इंडिया ने जो अपनी पहली सैटेलाइट छोड़ी उसका नाम था आर्यभट्टा। कई बार पेपर में क्वेश्चन आ जाता है कि आर्यभट्टा, कि इंडिया ने जो अपनी पहली सैटेलाइट छोड़ी थी उसका नाम क्या है। अब आपसे मैं, आपने नील आर्मस्ट्रॉन्ग का नाम तो सबने सुना होगा, आपने मेरे को कमेंट में ये बताना है कि इंडिया का पहला पर्सन कौन था जो स्पेस में गया। उसके ऊपर एक मूवी भी आने वाली है, कहते हैं शाहरुख खान की। इंडिया का जो पहला पर्सन जो स्पेस में गया उसका नाम बताओ। हाँ जी जल्दी। हाँ जी, क्या आंसर है इसका? इसका आंसर है बेटा राकेश शर्मा। क्या नाम है? राकेश शर्मा। ठीक है जी, मूवी भी आ रही है इसके ऊपर, राकेश शर्मा के ऊपर। चलो नोट कर लिया। चलिए नेक्स्ट न्यूज है बेटा, Indian Navy to host its largest exercise Ex Milan. अब आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जो नेवल एक्सरसाइज होती है वो इंपॉर्टेंट होती है, या कोई भी मिलिट्री एक्सरसाइज दो कंट्री के बीच में हो रही है, मींस इंडिया जिसके साथ पार्टिसिपेट कर रहा है या बहुत सारी कंट्रीज के साथ कर रहा है, तो इंडिया की जो लार्जेस्ट नेवल एक्सरसाइज होने वाली है, इंडियन नेवी जो करेगी, ये होने वाली है फरवरी 2022 में। ये सारी फैक्ट्स तो जो यहाँ लिखे हुए पहले मैं वो बता रहा हूँ। 46 कंट्रीज जो है इसमें पार्टिसिपेट करेंगी, ठीक है। जितनी भी क्वाड कंट्रीज हैं, क्वाड क्या है? क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। आपको पता होगा रिसेंटली जो है मोदी जी जो है अमेरिका गए हुए थे, तो किस समिट में पार्टिसिपेट करने गए थे? क्वाड समिट में। कहां पर हुआ था? वॉशिंगटन में। क्वाड का समिट रिसेंटली कहां पर हुआ? वॉशिंगटन में। ठीक है, ये बात नोट कर लो। अभी अभी तक जो ये क्वाड जो एक्स मिलान है ये होती रही अंडमान में, ठीक है, और अभी जो होगी ये होगी विशाखापट्टनम में। अब कुछ बच्चों के मन में ये भी आ रहा होगा कि सर ये क्वाड कंट्रीज कौन सी होती हैं? क्वाड कंट्री बेटा ये है, लिख लो आप, India, USA, Japan and Australia.
एक्चुअली बेसिकली चाइना के इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए ना ये कंट्रीज बनी थी। किसी दिन डिटेल में इनके बारे में हम पढ़ेंगे। मींस ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, आपने एक स्पेशली जैसे ये नेवल एक्सरसाइज है एक्स मिलान, ये सभी कंट्री के साथ है, ऐसे ही सिर्फ क्वाड कंट्री की भी एक मिलिट्री एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है Malabar, M A L A B A R. लिख लो, इस क्वाड कंट्री की जो नेवी एक्सरसाइज है, not military exercise, Quad country की जो नेवी एक्सरसाइज है उसका नाम है मालाबार। तो ये पेपर में भी क्वेश्चन आ जाता है कि मालाबार जो है वो कौन सी कंट्रीज के बीच में जो वो एक्सरसाइज होती है, नेवी एक्सरसाइज है। और जो इंडिया की लार्जेस्ट नेवल एक्सरसाइज होने वाली है फरवरी 2022 में, वो होने वाली है एक्स, उसका नाम है एक्स मिलान। उसमें 46 कंट्री पार्टिसिपेट करने वाली हैं और वो होने वाली है विशाखापट्टनम। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, आपने मुझे बताना है कि एट प्रेजेंट जो है वो naval chief of the naval staff कौन है? Chief of the naval staff, C N S कहते हैं इसको, C N S, chief of the naval staff. आप मुझे कमेंट करके फटाफट बताओ chief of the naval staff कौन है। जिसको स्क्रीनशॉट लेना वो स्क्रीनशॉट भी ले सकता है, मैं साइड में इसलिए हट जा रहा हूं। हाँ जी, सही आंसर है कुछ स्टूडेंट्स का, एडमिरल करमबीर सिंह जो है वो राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं, admiral Karambir Singh. Next news देखते हैं my dear students, Henley's passport index. Henley एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पासपोर्ट के ऊपर जो है वो रैंकिंग बताती है। तो इंडिया की जो रैंकिंग है रिसेंट जो है वो अभी नाइन्टियथ पहुंच गई है, पहले एटी फोर्थ थी, तो ये भी पेपर में आ जाता है। जापान और सिंगापुर ज्वाइंट जो है वो टॉप पे हैं, क्योंकि ये दोनों कंट्रीज 192 कंट्रीज में visa free travel allowed, travel visa free means आपको ऑन अराइवल वीजा मिल जाएगा, पहले वीजा लेने की जरूरत नहीं है। अब आपके लिए एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता रहा हूं कि एक इंटरनेशनल, अ, ट्रैवल एसोसिएशन होती है, international air transport association, international air transport association, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मॉन्ट्रियल में, कनाडा में। कहां पर है? मॉन्ट्रियल में, कनाडा में। लिख लो, नो, नोट करना है तो नोट कर लो, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन। चलिए my dear students next news देखते हैं। I hope आपको अच्छे से सारी समझ आ रही है। मैं इस बार के वीडियो में थोड़ा स्लो पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको जो है अच्छे से समझ आए। मुझे पता है कई बार जो है हमें जीके टफ लगता है क्योंकि हमें आदत नहीं होती पढ़ने की। तो नेक्स्ट न्यूज़ है U N H R C declares access to clean healthy environment a human right. United Nation High Commission for United Nation Human Rights Council UNHRC ये कह रहा है, इसकी जो हाई कमीशन है ये कह रही है, कमिश्नर कह रही है मिचेल वेचलेट, ये कह रही है इसने रिकॉग्नाइज किया है access to clean and healthy environment as fundamental right. Means जो एक्सेस मिलना चाहिए क्लीन एंड हेल्दी एनवायरनमेंट को, यूएनएचआरसी कह रहा है ये एक फंडामेंटल राइट है। वो कह रहे हैं कि तीन जो है वो प्लेनेट को जो है वो थ्रेट्स हैं, कौन-कौन से? Climate change, pollution and nature loss. ये कहते जो हैं single largest human rights challenge है, ये कह रहे हैं इसको single greatest human rights challenge and recognise the right to safe. देखो तीन बातें, right to safe, clean and healthy and sustainable environment. ये पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि यूएनएचआरसी ने किस किस को जो है वो फंडामेंटल राइट माना है। The new resolution was proposed by Costa Rica, Maldives, Morocco, Sweden and Switzerland and passed by 43 votes. और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Russia, India, China and Japan they abstains from voting, ये गए ही नहीं वोट डालने। तो आपने जो है एक बात नोट कर लेनी है, यूएनएचआरसी का जो हेडक्वार्टर है वो है जिनेवा में। वो कहां पर है? जिनेवा में। जिनेवा कहां पर है? स्विट्जरलैंड में। आपने एक बात नोट करी, करी होगी, जब भी आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ते हैं, मैक्सिमम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के जो हेडक्वार्टर हैं वो जिनेवा में ही रहते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। Nobel prize in economic science 2021। आपने मेरा शॉर्टकट भी वीडियो भी देखा होगा, बट चलो जिन्होंने नहीं देखा तो इसको पहले कहते थे Sveriges Riksbank prize in economics science, अब इसको कहते हैं Nobel prize in economic science. ठीक है, तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में जिसने डायनामाइट की इन्वेंशन की थी उसके नाम पे ये बने थे। अब मिला किस किस को? डेविड कार्ड को, ठीक है, लेबर इकोनॉमिक्स के लिए, जोशुआ एंग्रिस्ट को एंड गाइडो डब्ल्यू एम्बेंस को फॉर रिलेशनशिप, कैजुअल रिलेशनशिप के लिए। ठीक है, अब इसका शॉर्टकट वैसे तो मैंने बनाया था, आपको याद ही होगा कि आप अपने पापा के पास गए, पापा ने कहा, आपने पापा को कहा मुझे डेबिट कार्ड बनाना है, क्योंकि इकोनॉमिक्स मीन्स पैसे वाली बात हो रही है, मुझे डेबिट कार्ड बनाना है। तो पापा ने आपके कहा, आपने बोला कि मुझे जो है वो गाइड करो कि मैं कौन से बैंक का डेबिट कार्ड बनाऊं। आपने अपने पापा को बोला, पापा आपके नाराज़ हो गए, कहते ज़्यादा जोश में आने की जरूरत नहीं, पापा एंग्री हो गए, कहते चुपचाप जो है अपना जो महाजन सर जो है ये करंट अफेयर का वीडियो बना रहे हैं, इसको लर्न कर, इसके नोट्स बना, डेबिट कार्ड जो है जब नौकरी लग जाएगी उसके बाद बना देंगे। अब ये जो इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज़ है इसमें एक गोल्ड मेडल मिलता है, साथ में 10 मिलियन स्वीडिश क्रोना। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात है कि बाकी जितने भी नोबेल प्राइज़ है ना वो 1901 में स्टार्ट हो गए थे। आपने मुझे ये बताना है कि जो नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स 1967 में स्टार्ट हुआ, लेकिन फर्स्ट टाइम कौन से ईयर में जो है nine, eh, Nobel prize in economics जो है वो दिया गया। कमेंट करके फटाफट बताओ कि Nobel prize in economics first time कौन से ईयर में दिया गया।
हाँ जी, बिल्कुल सही आंसर है 1969 इज द राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं, वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप WWC। अब ये इंडिया की रेसलर है Anshu Malik. She became the first Indian woman to win a silver medal at 17th edition of World Wrestling Championship. और ये 17th एडिशन ऑफ जो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप हुआ, ये हुआ ओस्लो नॉर्वे में, ये आपने याद करना है। और किसने मेडल जीता? ये जीता अंशु मलिक ने। अंशु मलिक जो है फाइनल में हार गई क्योंकि सिल्वर मेडल जीता, हेलन मेरोलिस से हार गई। और सरिता मोर जो है इन्होंने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता 59 किलोमीटर कैटेगरी में, 59 केजी कैटेगरी में। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आपने अब मुझे ये क्वेश्चन का आंसर बताना है कमेंट करके कि इंडिया का ऐसा कौन सा पर्सन है जिसने जो है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप जीती है 2010 में। फटाफट कमेंट करके बताओ इंडिया का ऐसा कौन सा पर्सन है जिसने वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप जीती थी 2010 में। कोई मेल है, मैं हिंट दे रहा हूं आप लोगों को, चलो फटाफट बताओ। हाँ जी, बिल्कुल ठीक आंसर है, Sushil Kumar is the right answer. चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं, Sushil Kumar is the right answer. Next news है ISSF junior world championship in Lima Peru. Means जो आईएसएसएफ की जो है जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई, ये हुई लीमा पेरू में। अब आईएसएसएफ क्या है? इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन। क्या है? इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन। इसकी जो वर्ल्ड जूनियर रेसलिंग चैंपियनशिप हुई, ये हुई लीमा में, ठीक है, कहाँ पे हुई? लीमा में। और जो सबसे इंपॉर्टेंट क्यों है ये न्यूज़, क्योंकि इंडिया ने इसमें टॉप किया इस चैंपियनशिप में, जूनियर वर्ल्ड रेसलिंग इस वर्ल्ड चैंपियनशिप में, अपना शूटिंग चैंपियनशिप में इंडिया ने इसमें टॉप किया। और इंडिया ने इसमें जो टोटल मेडल जीते माय डियर स्टूडेंट्स, वो जीते 43 medals. United States of America जो है वो इसमें सेकंड आया, ठीक है। और आईएसएसएफ का जो हेडक्वार्टर है वो है मुनिच जर्मनी में। अब फटाफट जो है आपने, अ, एक इंडिया का शूटर था जिसने फर्स्ट एवर जो है इंडिविजुअल ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था। फर्स्ट ऐसे शूटर का नाम बताओ जिसने फर्स्ट एवर इंडिया का ओलंपिक श-, जो है वो गोल्ड मेडल जीता था इंडिविजुअल वाला, उसका नाम फटाफट कमेंट करके बताओ। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, चलो फटाफट बताओ।
हाँ जी बिल्कुल बेटा, सही आंसर है Abhinav Bindra is the right answer, क्योंकि इजी क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट देखते हैं, FIDE world women's team chess championship. अब फीडे क्या है? फीडे है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। जैसे आपको फीफा फुटबॉल के लिए होती है, आईसीसी जो है क्रिकेट के लिए, तो ऐसे चेस के लिए क्या है? फीडे है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। इसका जो है world women team chess championship जो है 2021 में जो है इंडिया ने जीती है। ये ये कहां पर हुई बेटा? ये हुई सिटगेस, सिटगेस स्पेन में। India clinches the silver medal after losing to Russia in the final match. अब इंडिया ने जो है वो पहला फर्स्ट एवर मेडल जीता, मीन जीती नहीं है, फर्स्ट एवर मेडल जीता है, सिल्वर मेडल जीता है। और जो फीडे का जो हेडक्वार्टर है वो है ल्यूजेन स्विट्जरलैंड में। तो ऐसे बहुत सारी ऐसी न्यूज़ भी होती हैं जो सिर्फ आपको याद करनी है, समझाने वाली चीज़ें ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि पेपर में जो डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि फीडे वर्ल्ड वुमेन चैंपियनशिप जो है वो कहाँ पे हुई, इंडिया का कौन सा मेडल आया, या फीडे का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है। नेक्स्ट न्यूज़ है my dear students, world mental health day. World mental health day जो है वो होता है अक्टूबर 10 को। मैं आपको लास्ट वीक के वीडियो में बताया था कि कोई भी अगर आप बैंक का पेपर दे रहे हो माय डियर स्टूडेंट्स, तो बैंक के पेपर में दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक डेज के ऊपर क्वेश्चन आता है, मीन्स डे पूछ लेंगे कब होता है, या उसकी थीम पूछ लेंगे, या फिर जो है ये जो military exercise, naval exercise, air force की एक्सरसाइज होती है दो कंट्री के बीच में, इसके ऊपर जो है पक्का क्वेश्चन आता है। तो आपको याद करना है जो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे है ये सपोर्ट किया था world health organisation and world federation for mental health जो है इसके, और जो इसके मेंबर्स का ऑर्गेनाइजेशन है। तो green ribbon is the symbol of mental health. कई बार क्वेश्चन आ सकता है ये जो सिंबल ऑफ मेंटल हेल्थ जो वो क्या है, ग्रीन रिबन है। और थीम आपको फिर याद करनी है, मैंने आपको बताया। ये अब आपको मैं बारी बारी नहीं बोलूंगा, जब, जब आपको मेरी आदत हो जाएगी कि मैं करंट अफेयर पढ़ा रहा हूं तो समझ लो कि जब भी कोई डे आएगा उसको डे को याद करना है, कब होता है, उसकी थीम क्या होती है, और वो जो ऑर्गेनाइजेशन कर रही है कई बार उसका हेडक्वार्टर वगैरह पूछ लेते हैं। तो mental health in an unequal world और world federation for mental health जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो है Texas, United States of America में। चलिए my dear students next news देखते हैं, news number 15, international day for girl child 2021, 11th of October को फिर वही डे आ गया इंपॉर्टेंट, ठीक है। किस लिए मनाया जाता है? Highlights the need to address the challenges faced by the girl child across the globe, और इसकी वही थीम है डिजिटल जनरेशन आवर जनरेशन। ये आपको याद करना है। International day of girl child जो है 11th अक्टूबर को होता है, और जो इसकी थीम है जो डिजिटल जनरेशन आवर जनरेशन।
कई बच्चों के मन में आता होगा कि सर ये हम भूल जाते हैं, आपने तो पढ़ा रहे हो अभी तो हमें अच्छा लग रहा है कि बाद में हम भूल जाते हैं। तो my dear students, जब तक आप रिवाइज नहीं ना करोगे तो चार पाँच दिन बाद ही इस सबको भूल जाओगे। तो बेस्ट मेथड क्या होता है, देखिए हम लास्ट वीक का Current Affair मैं आपको करा रहा हूँ। तो अगर आप लास्ट वीक में न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो या कहीं भी Bright अकेडमी के एप्लीकेशन से फ्री Current Affair पढ़ रहे हो या किसी भी और यूट्यूब चैनल से, न्यूज़ से, न्यूज़ चैनल से कहीं से भी आप न्यूज़ सुन रहे हो तो आप थोड़ा सा सुनते रहा करो। नेक्स्ट टाइम जब weekly current affair मैं आपको कवर कराऊंगा तो आपको बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी होगी और आपका जो है इंटरेस्ट भी बनेगा। तो इंटरेस्ट बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है रिवीजन। तो आप पहले जो है डेली बेस पे जो है न्यूज़ को पढ़ना शुरू करो या सुनना शुरू करो, थोड़ा-थोड़ा, चाहे दस मिनट सुनो, पंद्रह मिनट सुनो। जब आप डेली बेस पे करोगे तो पाँच सात मिनट में ही जो है सारी उस दिन की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो कवर हो जाएंगी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट है S N V aviation private limited जो है इसको जो है एक एयरलाइन अकासा एयर, नई एयरलाइन आ रही है अकासा एयर, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो है किस कंपनी को जो रिसेंटली जो है जो है, अ, कमर्शियल फ्लाइट जो है क्रॉस इंडिया जो है वो उसका लाइसेंस मिला है, वो है S N V aviation private limited. अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि एक ना राकेश झुनझुनवाला है, बहुत से स्टूडेंट ने इसका नाम सुना होगा, इसको कहते हैं वॉरेन बफेट ऑफ इंडिया। जैसे वॉरेन बफेट है ना अमेरिका का, दुनिया का सबसे बड़ा इन्वेस्टर माना जाता है, टॉप फाइव, अ, रिचेस्ट पीपल में आता है। तो इंडिया का जो वॉरेन बफेट है उसको राकेश झुनझुनवाला को माना जाता है। और वो जो फॉर्मर जेट एयरवेज सीईओ थे जो है विद-, अ, विनय दुबे, इन दोनों ने मिला मिलके जो है एक ये जो एयरलाइन लॉन्च की है, मीन इनने इनका फाइनेंशियल बैकअप इनका है। तो इस S N V aviation private limited या राकेश झुनझुनवाला और जो नई एयरलाइन है उसका नाम है अकाशा एयर। ये पेपर में आने के चांसेस हैं, तो इसको जरूर आपने जो है वो याद करना है। नेक्स्ट है Lal Bahadur Shastri national award for excellence. अब ये जैसे आप आपने देखा होगा बहुत सारे इंदिरा गांधी अवार्ड, अ, महात्मा गांधी अवार्ड, ऐसे एक लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जिनकी डेथ जो है वो आपने मुझे कमेंट करके बताना था किस कंट्री में जाके हुई थी, इंडिया में नहीं हुई थी, किसी कंट्री में हुई थी, ये कमेंट करके बताना है। और ये मिला है अवार्ड जो मिला है ये मिला है डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को। My dear student, doctor Randeep Guleria को मिला है, जो all India institute of medical science के डायरेक्टर हैं, ठीक है, इनको मिला है, ठीक है। और ये किस लिए मिलता है? For exemplary standard of morality in public life. अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने एक तो बताना ही है मुझे कि जो है वो जवाहरलाल अपना लाल बहादुर शास्त्री जो है इन, इनकी डेथ जो है वो कौन सी कंट्री में हुई थी। एक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया। आपने मुझे ये बताना है कि जय जवान जय किसान और जय विज्ञान किसने जोड़ा इसमें, कौन से प्रधानमंत्री थे इंडिया के जिन्होंने जय जवान जय किसान के साथ जय विज्ञान भी जोड़ दिया? फटाफट कमेंट करके बताओ। हाँ जी, फटाफट बताओ।
हाँ जी, yes, former prime minister of India Atal Bihari Vajpayee ji ने जो ये कहा था कि जय जवान जय विज्ञान, जय किसान और जय विज्ञान, विज्ञान मीन्स साइंस, जय जवान जय किसान और जय विज्ञान। चलो नेक्स्ट न्यूज़ है 18 number, Germany unveils world first driverless train. अब इसको याद ही करना है, ठीक है, कि वर्ल्ड की पहली जो है ऑटोमेटेड ड्राइवरलेस ट्रेन जो है वो जर्मनी ने जो है वो बताइए कि हम लॉन्च कर रहे हैं ऐसी ट्रेन को, ठीक है। हालाँकि ये फुली ऑटोमेटेड है लेकिन फिर भी जो है ड्राइवर जो है इसमें बैठेगा to supervise the journey. Simple सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बहुत आसान, आपने मुझे बताना है कि जर्मनी की जो कैपिटल और करेंसी क्या है, कमेंट करके फटाफट बताओ। अगर अपने आप कमेंट वगैरह नहीं ना करोगे तो कोई भी आप वीडियो देखोगे आपका इंटरेस्ट नहीं बनेगा, जब तक आप उसमें इन्वॉल्व नहीं ना होंगे आपका इंटरेस्ट नहीं बनेगा। और लर्न करने के लिए इंटरेस्ट बनाना जो है वो सबसे जरूरी है। तो बताओ जर्मनी की जो है कैपिटल और करेंसी क्या है? बहुत ईजी है। हाँ जी, जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन और जो करेंसी है वो है euro. Very good. Next news देखते हैं, 19 number news, FIFA reveals mascot for under 17 2022 world women cup. अब वुमेन्स का फीफा का फुटबॉल का जो वर्ल्ड वुमेन्स वर्ल्ड कप जो कहाँ पर हो रहा है, ये अंडर 17 का, ये हो रहा है 2022 में इंडिया में। तो इसका जो मैस्कोट है, मैस्कोट आप समझते हो ना, जो एक निशानी चिन्ह होता है, प्रतीक चिन्ह होता है, तो ये क्या है, ईबा। ईबा क्या है, it is an Asiatic lioness, ठीक है, शेरनी है एक एशिया की, ठीक है, और it represent the women power. तो सेवन्थ एडिशन का जो इंटरनेशनल जो है फुटबॉल टूर्नामेंट जो है 2022 में FIFA under 17 women world cup जो है वो इंडिया में होस्ट किया जाएगा। आपने कमेंट करके फटाफट बताना है कि जो फीफा का हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है। फीफा का हेडक्वार्टर बताओ, जल्दी बताओ। हाँ जी बच्चे, जो फीफा का हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिच में। कहाँ पर है? ज्यूरिच में। और ज्यूरिच कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। तो आधे तो मतलब तुक्के मारना बहुत ज़्यादा आसान है, जिनेवा ये और स्विट्जरलैंड वाले ही मैक्सिमम जो है वो हेडक्वार्टर होते हैं। मतलब तुक्का बोल रहा हूँ, जब कभी तुक्का मारने का मौका मिले तो। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ है 20 number news, world migratory birds day October ninth को है, ठीक है। फिर याद करना है आपने, ये होता है दो बार मनाया जाता है, second Saturday in May and October, mean second Saturday जो अक्टूबर का आ रहा होगा वो नाइन्थ को आया होगा, ऐसे मई में भी मनाया गया। और ये इसका थीम क्या है, sing fly soar like a bird.
अब क्योंकि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में इस हफ्ते में जो है वो ज़्यादा न्यूज़ हैं, तो 20 न्यूज़ जो है वो आज मैंने आपके इस video के साथ जो है वो कवर कर दी। I hope जो है आपको अच्छे से जो सारी चीज़ें समझ आई होंगी। तो मैं इस video का जो, अ, पीडीएफ है वो Bright Academy के टेलीग्राम में जो है वो शेयर कर रहा हूँ। टेलीग्राम का जो लिंक है, अगर आप टेलीग्राम में जाके AAA Bright Academy search करोगे वहाँ आपको ईजिली मिल जाएगा। तो बाकी की खबर जो है वो हम आज होगी नाइनटीन ट्वेंटी फर्स्ट को नेक्स्ट 20 ख-, जो न्यूज़ है वो कवर करेंगे। तो आपने ट्राई करना है कि जब नेक्स्ट video आप देखो उससे पहले 15-20 मिनट चाहे उसको डबल स्पीड करके इस सारे video को रिवाइज करके जरूर देखो। So all the best, thank you very much, God bless you all, good night.